साल 2018 एक्सपेरिमेंट नंबर एक, मिशन एंटी मोदी मोर्चा, नतीजा फेल। साल 2019 experiment number two, mission anti Modi मोर्चा, नतीजा फेल। साल 2023 एक्सपेरिमेंट नंबर तीन, मिशन एंटी मोदी मोर्चा, नतीजा। Karnataka में कांग्रेस अपने शपथ ग्रहण समारोह के ज़रिए एक बार फिर मोदी को रोकने का प्लान तैयार कर चुकी है। यह तय हो गया है कि ओथ सेरेमनी के नाम पर विपक्षी एकजुटता की पावर का ट्रेलर रिलीज होगा और इसकी एक्सक्लूसिव डिटेल्स एबीपी न्यूज के पास हैं। पता यह चला है कि कांग्रेस की तरफ़ से यूपीए के सभी घटक दलों को ओथ सेरेमनी में शामिल होने का न्योता भेजा गया है। आरजेडी, जेडीयू, उद्धव की Shiv Sena, NCP, CPM, CPI, CPIML, national conference, DMK और समाजवादी पार्टी के नेताओं को बुलाया गया है। नवीन पटनायक की बीजेडी और केसीआर की बीआरएस को आमंत्रित नहीं किया जाएगा। आम आदमी पार्टी और बीएसपी यानी केजरीवाल और मायावती पर अभी विचार चल रहा है। तेलंगाना में चुनाव है और केसीआर के सामने कांग्रेस है। प्रियंका ने तैयारियाँ भी शुरू कर दी हैं। शायद इसलिए भी केसीआर को न्योता नहीं जाएगा। मगर दूसरी तरफ़ कांग्रेस का ओपोजिशन लीडर्स को मैसेज ये है कि मोदी के सामने अगर कोई चेहरा होगा तो वो राहुल का ही होगा।
जनता के प्रति समर्पण के आयोजन में सब मित्र दल शामिल हों। हर वो व्यक्ति जो प्रजातंत्र के लिए संघर्ष करना चाहता है, संविधान की रक्षा करना चाहता है, वो आए और इस यज्ञ में शामिल हो, ऐसी हमारी आकांक्षा है। तो जो भी आएगा उन सबका स्वागत है।
इससे पहले कि राहुल को लेकर कोई बात आगे बढ़ती, ओपोजिशन लीडर्स के रिजर्वेशन सामने आने लगे। जेडीयू के लीडर ने कह दिया कि ओपोजिशन को जोड़ने का क्रेडिट नीतीश को जाता है और अभी पीएम पद पर चर्चा तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए।
अन्य दलों को कांग्रेस पार्टी की मदद करनी चाहिए। प्रारंभ में ये front anti Congress anti BJP की शक्ल ले रहा था। इसमें कांग्रेस पार्टी की शिरकत कराने का श्रेय भी हम ही को जाता है। नीतीश कुमार जी विपक्षी एकता के सबसे बड़े पैरोकार होंगे, ये तय। किसी भी दल के नेता को प्रधानमंत्री पद के लिए अभी कोई नाम की चर्चा नहीं करनी चाहिए। जिन राज्यों में क्षेत्रीय दल मजबूत हैं, वहां पर कांग्रेस पार्टी को उनकी मदद करनी चाहिए।
यानी विपक्षी एकता का गाँव बसा नहीं कि क्रेडिट लेने वालों की होड़ लग गई, वो पहली कतार में नजर आने लगे। मतलब ये कि Congress Karnataka की जीत के बाद किसी भी कीमत पर राहुल को अपोजिशन के फेस के तौर पर प्रोजेक्ट करेगी। मगर ओपोजिशन लीडर्स फ़िलहाल राहुल पर एकमत नहीं है। पिछली बार भी यही हुआ था और नतीजा ये रहा कि बटा हुआ विपक्ष मोदी के सामने कहीं टिक नहीं पाया।